शांति, ओम शांति ओम शांति।
ओम शांति ओम शांति ओम शांति।
आज अव्यक्त मुरली है, रिवाइज डेट है पच्चीस दस दो हज़ार दो, पच्चीस अक्टूबर दो हज़ार दो का मुरली है। बाईस साल हो गया ये मुरली चले, बाईस साल हो गया। ब्राह्मण जीवन का आधार प्योरिटी की रॉयल्टी, यानी पवित्रता ही ब्राह्मण जीवन की रॉयल्टी है। आज स्नेह का सागर अपने स्नेही बच्चों को देख रहे हैं। चारों ओर के स्नेही बच्चे रूहानी सूक्ष्म डोरी में बंधे हुए अपने स्वीट होम में पहुँच गए हैं, यानी सब मधुबन पहुँच गए हैं बाबा मिलन मनाने के लिए। जैसे बच्चे स्नेह से खींचकर पहुँच गए हैं, वैसे बाप भी बच्चों के स्नेह की डोर में बंधा हुआ बच्चों के सम्मुख पहुँच गए हैं। जैसे बच्चे पहुँचे तो बाबा भी आया है ना, तो दोनों का स्नेह है। बाप दादा देख रहे हैं कि चारों ओर के बच्चे भी दूर बैठे भी स्नेह में समाये हुए, जो नहीं आ पाए, टीवी पर ही देख रहे हैं। लेकिन टीवी पर ही हमें कैसा महसूस होता है, जैसे बाबा सामने है ना, सोचते हैं कि एक लाइन भी मिस ना हो, सुन ले अच्छे से। तो बाप दादा देख दूर के बच्चों को भी देख रहे हैं, सम्मुख के बच्चों को भी देख रहे हैं और दूर बैठे हुए बच्चों को भी देखकर बाबा हर्षित हो रहे हैं। ये रूहानी अविनाशी स्नेह, परमात्म स्नेह, आत्मिक स्नेह सारे कल्प में कभी केवल अभी अनुभव कर रहे हो, फिर ये अनुभव कभी नहीं होगा। इससे पहले हमारे जीवन में क्या ये अनुभव था? पाँच हजार वर्ष में ये यही जन्म इतना श्रेष्ठ है जहां हम हर एक चीज अनुभव कर रहे हैं। क्या क्या ऐसा स्नेह जो कभी खत्म नहीं होगा। रिश्तों का स्नेह कभी खत्म होता है, कभी अच्छा हो जाता है, कभी बुरा भी हो जाता है, कभी कड़वाहट से भर जाता है, है ना, कभी लगेगा कि बहुत अच्छा, कभी लगेगा बहुत बुरा। लेकिन भगवान का जो ये स्नेह अविनाशी, ये कभी खत्म नहीं होता। उसके बाद परमात्मा स्नेह, यानी परमात्मा द्वारा स्नेह फिर कभी मिलेगा? पहचान ही नहीं तो मिलेगा क्या? हम तो भिखारियों के जैसा भीख मांगेंगे उनके सामने, क्योंकि पहचान नहीं है। और वो भी देवी देवताओं के आगे, परमात्मा का तो पहचान ही नहीं रहेगा। आत्मिक स्नेह, आत्मा का परिचय ही नहीं था, हमें खुद का परिचय नहीं था, तो स्नेह कहाँ से? तो इस वक्त हर चीज अनुभव कर रहे हैं। बाप दादा हर एक बच्चे की पवित्रता की रॉयल्टी देख रहे हैं। ब्राह्मण जीवन की रॉयल्टी है ही प्योरिटी, यानी पवित्रता। अभी का रॉयल्टी क्या है? जितना अच्छा महंगा कपड़ा पहन रहे हैं, बहुत पैसा है, कोई अच्छा पद पोजीशन में है, उसके बाद देखिएगा तो आपको खुद ही लगेगा कि हम किस चीज़ को रॉयल्टी मान रहे हैं। एक मिनिस्टर का बेटा पकड़ा जाता है रेप केस में, है ना, अभी जो स्थिति है, अब वो कितना रॉयल है कि मिनिस्टर है, और मिनिस्टर का बेटा किया है इसलिए उसका रॉयल्टी खत्म नहीं होगा।
मतलब किस टाइप की स्थिति है। लेकिन हमारा ब्राह्मण जीवन कैसा है कि हम कहीं भी हैं, हम अपने आप को श्रेष्ठ समझते हैं। क्यों? क्योंकि हम पवित्र हैं, हम संपूर्ण पवित्रता को धारण कर रहे हैं। तो इसलिए बाबा कहता है ब्राह्मण जीवन की रॉयल्टी ही है पवित्रता। तो हर एक बच्चे के सिर पर रूहानी रॉयल्टी की निशानी, प्योरिटी की लाइट का ताज देख रहे हैं बाबा। क्योंकि सबका इच्छा क्या है, मान लीजिए ब्रह्मचर्य धारण कर लिए, खान पान शुद्ध कर लिए और मन से कहीं कहीं थोड़ा सा दिक्कत है, लेकिन कोशिश क्या है कि मन से भी संपूर्ण पवित्र रहे। तो बाबा इसलिए वो ताज दिखता है, आपका ऑरा कितना परफेक्ट है वो दिखता है। आपके चेहरे से लाइट से चमक से आप ये बोलेंगे कि मेरा बहुत अच्छा योग लगता है, ये बोलने का जरूरत नहीं पड़ेगा। आपका चेहरे का चमक बताएगा कि आपका योग अच्छा लगता है। तो आप सभी भी अपनी प्योरिटी का ताज, रूहानी रॉयल्टी का ताज देख रहे हो ना, हम सब देख रहे हैं ना, हम अपनी स्थिति से, लेकिन अहंकार नहीं करना है। हमने इसका भी बाबा क्या बताया कि एक समय में हम अपनी धारणाओं का भी अहंकार हो सकता है, इसलिए उससे भी ध्यान रखना है। तो पीछे वाले भी देख रहे हो कितना शोभनिक ताजधारी सभा है, है ना पांडव? ताज चमक रहा है ना सबका, सबका पवित्रता का ताज चमक रहा है ना। ऐसी सभा देख रहे हो ना, कुमारियां ताजधारी कुमारियां हो ना। बाप दादा देख रहे हैं कि बच्चों की रॉयल फैमिली कितनी श्रेष्ठ है। छठ करते हैं को गौर से सोचिए कि केवल दो दिन वो व्रत करते हैं, तो वो जब जाती है उतना अपने शरीर को कष्ट देकर जाती है, नदी तक जाती है हाथ से मतलब जमीन में लेट लेट कर, तो सब उसका पैर छूते हैं, क्योंकि उस व्रत का इतना अपमा-, मतलब मान रख रहे हैं। और यहाँ हर दिन वो पवित्रता हम धारण कर लिए हमेशा हमेशा के लिए, तो वो चमक दिखाई देगा ना। अपने अनादि रॉयल्टी को याद करो। जब आप आत्माएं परमधाम में भी रहती हो तो आत्मा रूप में भी आपकी रूहानी रॉयल्टी विशेष है ना। हम सबसे करीब रहेंगे, परमधाम में भी हम बैठे हुए हैं, तो आत्माओं का जो सेक्शन बना हुआ है इसमें सबसे करीब बाबा के सबसे करीब हम बच्चे बैठेंगे, तो वहां भी हमारी स्थिति ऊपर की है। सर्व आत्माएं भी, तो सर्व आत्माएं भी लाइट रूप में है, लेकिन आपकी चमक सर्व आत्माओं में श्रेष्ठ है। बाबा के बिल्कुल करीब हमारी चमक और और आत्माओं से श्रेष्ठ है। याद आ रहा है परमधाम? आज बाबा याद दिलाया है, स्वरूपों का याद दिलाया है। अनादिकाल से आपकी झलक फलक न्यारी है। जैसे आकाश में देखा होगा सितारे सभी चमकते हैं, हर सितारा चमकता है, सब लाइट ही है, लेकिन सर्व सितारों में कोई विशेष सितारों की चमक न्यारी और प्यारी होती है ना। कोई जो बहुत ज्यादा चमकता है तो उस पर ध्यान जाता है ना कि वो सितारा बहुत ज्यादा चमक रहा है। तो यहाँ भी परमधाम में एक साथ बैठे हैं आत्मा रूप में, सबकी आ, क्या सबका जो साइज है वो सबका बराबर है, लेकिन लाइट में फर्क है।
हाँ, जो बाबा के तैंतीस करोड़ बच्चे हैं ना, उनका नंबरवार चमक तो रहेगा ही, लेकिन और जो अन्य आत्माएं उनका चमक कम रहेगा। तो ऐसी ही सर्व आत्माओं के बीच आप आत्माओं की चमक, रूहानी रॉयल्टी, प्योरिटी की चमक न्यारी है। सभी आत्माओं के बीच में हम अलग एक रखते हैं ना, कहीं जाते हैं तो बोलते हैं अरे ये लोग तो कुछ खाते पीते नहीं है, किसी का छुआ हुआ नहीं खाते। हम लोग तो बोल रहे किसी को, हम लोग तो अपना प्रचार नहीं कर रहे, हम लोग बोले कुछ भी खाकर रह जाएंगे, मेरे पास सारा सुविधा है, या बिना खाए भी रह जाएंगे। लेकिन एक पहले से बैठा हुआ सबके दिमाग में कि ये लोग नहीं खाएंगे, जबकि देवी देवताओं को हम होटल की बनी हुई चीजें खिला दे रहे हैं। तो कहेंगे ना होटल का बना हुआ चीज देवी देवता को हम लोग चढ़ा दे रहे हैं, और ये मनुष्य होकर भी किसी का छुआ, यहाँ तक कि बिस्किट तक नहीं खाते, इतनी धारणाओं में मजबूत है। तो ये धारणा मजबूत है, ये हम किसको प्रत्यक्ष कर रहे हैं? भगवान को कर रहे हैं ना, और देवी देवताओं की स्थिति को अभी से प्रत्यक्ष कर रहे हैं। तो याद आ रहा है ना। फिर आदिकाल में आओ, आदिकाल को याद करो तो आदिकाल में भी देवता स्वरूप में रूहानी रॉयल्टी की पर्सनालिटी कितनी विशेष रही। पवित्रता ही विशेष है ना। देवी देवताओं की पूजा हम क्यों करते हैं? बोलेंगे कि देवी देवता क्या बच्चे पैदा नहीं करते थे? लेकिन देवी देवता अगर विकार में जाते तो आप देवी देवताओं की पूजा नहीं करते मंदिर बनाकर। उसका एक उदाहरण है कि कोई सन्यासी जो ब्रह्मचर्य में है उसके बारे में थोड़ा सा अफवाह उड़ जाए कि वो ब्रह्मचर्य में नहीं है, विकार में जाता है, तो आप एक सेकंड नहीं लगेगा आपको और उसको लात मारकर भगा देंगे। तो उसका मान आप क्यों दे रहे थे? पवित्रता के वजह से। तो हम मंदिर बना के जिनकी पूजा कर रहे हैं जानते हैं कि वो पवित्र थे। तो सारे कल्प में देवताई स्वरूप की रॉयल्टी और किसी की रही है? नहीं, किसी की भी नहीं। रूहानी रॉयल्टी प्योरिटी की पर्सनैलिटी याद है ना? पांडवों को भी याद है, याद आ गया बाबा या आज याद दिला रहा है। फिर मध्यकाल में आओ तो मध्यकाल द्वापर से लेकर आपके जो पूज्य चित्र बनाते हैं उन चित्रों की रॉयल्टी और पूजा की रॉयल्टी द्वापर से अभी तक किसी चित्र की है? जो देवी देवताओं की प्योरिटी का मान है और किसी धर्म वालों की का मान है क्या? या कोई नेता इतना बड़े बड़े नेता होकर गए लेकिन देवी देवताओं के आगे किसी का मान है क्या? चित्र तो बहुतों के हैं, बहुतों के, महात्मा गांधी के भी बहुत जगह चित्र लगा दिए, जवाहरलाल नेहरू के भी बहुत जगह चित्र लगाए हुए हैं, लेकिन वो स्थिति है क्या? लेकिन ऐसे विधि पूर्वक पूजा और किसी आत्माओं की है? चाहे धर्म पिताएं हैं, चाहे नेताएं हैं, चाहे अभिनेताएं हैं, कोई भी हो, चित्र तो सबके बनते, लेकिन चित्रों की रॉयल्टी और पूजा की रॉयल्टी किसी की देखी है और किसी की देखी है? डबल फॉरेनर्स ने अपनी पूजा देखी है? क्योंकि डबल फॉरेनर्स भी जो विदेशी भी है वो भी क्या इसी देवी कुल के हैं ना, तो उनकी भी तो पूजा हो रही है। तो आप लोगों ने देखी है या सिर्फ सुना है? ऐसे विधि पूर्वक पूजा और चित्रों की चमक, रूहानियत और किसी की भी नहीं हुई है।
न होगी, क्योंकि प्योरिटी की रॉयल्टी है ना, प्योरिटी की पर्सनैलिटी है। कोई धर्म पिता हो, चाहे क्रिश्चियन को धर्म को मानने वाले हो, चाहे मुस्लिम धर्म को मानने वाले हो, ये लोग जो भी कर रहे हैं, आप गौर से देखेंगे हमारी पूजाओं में जो विधि पूर्वक पूजा होता है वो कहीं नहीं होता है। अब नवरात्रि करेंगे तो नौ दिन तक हम व्रत में रहेंगे और सार शुद्धता का, पवित्रता का, हर चीज का ख्याल रखेंगे। और जितना विधि पूर्वक होता है कि हम करते थे नवरात्रि, तो हम देखते थे कि मतलब हर एक दिन फूल का बहुत सुंदर उड़हुल फूल का माला बनता था जो दुर्गा जी को चढ़ाया जाता था। उसके बाद हर मतलब हर एक अथी होता था, पाठ होता था, उसके बाद पंडित जी बोलते थे, हाथ में फूल रहता था और पुष्पांजलि रोज होता था। ये विधि पूर्वक और किसी धर्म में देखते हैं? नहीं देखेंगे। तो विधि पूर्वक, ऐसे विधि पूर्वक पूजा और चित्रों की चमक रूहानियत और किसी की भी ना हुई है और ना होगी। क्यों? क्यों ऐसा है? पवित्रता और सब में पवित्रता नहीं थी। जो देवी देवताएं हैं वो संपूर्ण पवित्र हैं। हम सब ब्राह्मण आत्माएं मनसा वाचा कर्मणा पवित्रता को धारण करते हैं और उसके बाद सतयुग में देवी देवता के रूप में आते हैं, वहां हम विकार में नहीं जाते। तो हमारा ब्राह्मण जीवन का पुरुषार्थ के आधार पर हमारी पूजा वहां हो रही है, लेकिन हम सतयुग में लक्ष्मी नारायण के रूप में जन्म ले लिए हैं, उस स्वरूप की पूजा हो रही है, तो वहां तो विकार है ही नहीं। तो इसीलिए बाबा कहता है पवित्रता ही पर्सनैलिटी है। हमारा ब्राह्मण पर्सनैलिटी, हमारा पहनने ओढ़ने का क्या है, देखते हैं कि एक सफेद साड़ी साया ब्लाउज है ना, शिवानी दीदी क्या पहनती है, क्या चेहरे में लगाती है, लेकिन चमक देखिए चेहरे की, किस चीज की चमक है ये? पवित्रता की चमक है, योग का पावर का चमक है। उसके बाद पर्सनैलिटी ऐसा है कि उसके सामने एक से एक क्यों ना आ जाए हीरो हीरोइन, लेकिन शिवानी दीदी को मान मिलेगा कि हीरो हीरोइन को मान मिलेगा?
शिवानी जी।
अब बोलिए पर्सनैलिटी किस बात का है? हीरो हीरोइन तो महंगा महंगा कपड़ा, एक एक कपड़ा सुनते हैं कि एक करोड़ का भी कपड़ा वो लोग पहन लेते हैं, हजारों मतलब पाँच दस हजार का चप्पल पहनते हैं, लेकिन क्या शिवानी दीदी क्या आगे लगेंगे कुछ?
नहीं।
अभी का बता रहे, अभी ब्राह्मण जीवन का ही बता रहे हैं, उसके बाद देवी देवताओं का तो बात ही छोड़ दीजिए। अच्छा, देख लिया अपनी पूजा? नहीं देखी हो तो देख लेना। विदेशियों को बाबा बोल रहे हैं। अभी लास्ट में संगम युग पर आओ तो संगम पर भी सारे विश्व के अंदर पवित्रता ब्राह्मण जीवन की रॉयल्टी का आधार है। रॉयल्टी पवित्रता ही मेन आधार है। तो पवित्रता नहीं तो प्रभु प्यार का अनुभव ही नहीं होगा। देखिएगा, जब भी आपका कोई चीज के लिए अपवित्र संकल्प उठा, आपका योग नहीं लगेगा, आप परम धाम चाह कर भी नहीं जाने सकेंगे, आप वहां से कनेक्शन नहीं जोड़ सकेंगे। वो पवित्र धाम से आप योग लगाना चाहेंगे तो नहीं लगेगा। फिर जब आप अपने शुद्ध संकल्पों द्वारा अपने मन को साफ करेंगे, फिर योग में बैठेंगे, तब आपका योग लगेगा।
तो इसीलिए बाबा कहते हैं सर्व परमात्मा प्राप्तियों का अनुभव नहीं होगा फिर। ब्राह्मण जीवन की पर्सनैलिटी पवित्रता है और पवित्रता ही रूहानी रॉयल्टी है। तो आदि अनादि, आदि मध्य और अंत सारे कल्प में यह रूहानी रॉयल्टी चलती रहती है, चलती रही है। तो अपने आप को देखो, दर्पण तो आप सबके पास है ना? दर्पण है ना? कौन सा दर्पण?
खोल करना है। दिव्य दृष्टि।
दर्पण हमारा तो सबसे बड़ा है कि हम ब्रह्मा बाप को देख कर चलें, वो कैसा चला, उसमें अपना अक्स देखें, क्या उसके समान है? दर्पण है, देख सकते हो तो देखो। हमारे अंदर पवित्रता की रॉयल्टी कितने परसेंट में है? दिन रात हम अपनी चेकिंग कर सकते हैं। कल भी बाबा क्या बोला था? स्वदर्शन चक्र फिराकर। हम ऐसे मान सम्मान, ऐसे अपनी स्थिति को पावरफुल नहीं बना सकते हैं। सबसे पहले स्वदर्शन चक्र फिराकर, यानी हर वक्त अपनी चेकिंग करके कि क्या मेरे अंदर और कमी रह गया है जिसको हमको खत्म करना है। तो हमारे चेहरे से पवित्रता की झलक दिखाई देती है, ये हमें चेक करना है। चलन में प्योरिटी की फलक दिखाई देती है। फलक मतलब एकदम उमंग उत्साह, एक गर्व रहे कि हम ब्राह्मण हैं, लेकिन कब? जब वो पवित्रता अंदर से हो। फलक अर्थात नशा रहे कि हम ब्राह्मण जीवन में पवित्रता धारण करके चल रहे हैं। चलन में वह फलक अर्थात रूहानी नशा दिखाई देता है। ये चेकिंग के लिए बाबा इतना सारा कुछ दे दिया, अब अपना चेक करना है कि क्या है इसमें सब में हम परफेक्ट हैं। देख लिया अपने को, देखने में कितना समय लगता है? सेकंड लगता है, देखने में सेकंड भी नहीं लगता, देख करके तुरंत अपना। इसलिए बाबा रिजल्ट किसी के हाथ में नहीं पकड़ाता, हम खुद ही अपनी रिजल्ट तैयार करते हैं। तो सभी ने देखा अपने को, स्टूडेंट पहले से जानता है कि हम कितना पढ़े हैं और कितना अच्छा से हम एग्जाम दिए, मेरा रिजल्ट कैसा आएगा। तो यहाँ भी बाबा बार बार चेकिंग करवाता है, क्योंकि बाबा नहीं आएगा आपको रिजल्ट देने के लिए, आप अपना रिजल्ट खुद तैयार करेंगे। कुमारियों को बाबा बोल रहे हैं, झलक और फलक है, अच्छा है, सभी उठो खड़े हो जाओ। कुमारियों के लिए बाबा बोल रहा है, कुमारियाँ, कुमारियों का ट्रेनिंग और कुमारों का ट्रेनिंग चल रहा था, तो ज़्यादा कुमारी और कुमार लोग आए हुए थे। तो कुमारियाँ लाल पट्टा लगाकर बैठी हैं जिस पर लिखा है एक व्रता। एक व्रता केवल एक की याद, एक शिव बाबा से सारा संबंध। तो सुंदर लगता है ना। एक व्रता का अर्थ ही है पवित्रता की रॉयल्टी, क्योंकि जैसे ही एक के अलावा किसी दूसरे को सोचते हैं, यानी पति पत्नी का संबंध को ही देख लीजिए, पति हो या पत्नी हो, अपने एक दूसरे को छोड़कर किसी और के बारे में आकर्षण जाता है तो उसको पवित्रता कहेंगे क्या?
अपवित्रता है ना? तो उसी तरह यहाँ भी हम जब शिव बाबा के बन गए तो बस शिव बाबा और कोई नहीं। तो एक व्रता का अर्थ ही है पवित्रता की रॉयल्टी। तो एक व्रता का पाठ पक्का कर लिया है, वहाँ जाकर कच्चा नहीं कर लेना। मतलब लौकिक जीवन में गए तो वहाँ फिर कच्चे हो गए, यहाँ तो पक्के हो गए। और कुमार ग्रुप उठो, कुमारों का भी ग्रुप अच्छा है। कुमारों ने दिल में प्रतिज्ञा का पट्टा बाँध लिया है। इन्होंने यानी कुमारियों ने तो बाहर से भी बाँध लिया है, बाहर से बाँध दिया है मतलब सबको पट्टा बांधा हुआ था दुपट्टे का, और भाई लोग मतलब अंदर से प्रतिज्ञा का पट्टा बांधे। तो प्रतिज्ञा का पट्टा बांधा है कि सदा अर्थात निरंतर पवित्रता की पर्सनैलिटी में रहने वाले कुमार हैं। तो ऐसे हैं, बोलो जी हाँ, ना जी या हाँ जी। आज बाबा क्वेश्चन ही क्वेश्चन दागा है। या वहाँ जाकर पत्र लिखेंगे कि थोड़ा थोड़ा ढीला हो गया। ऐसे नहीं करना। जब तक ब्राह्मण जीवन में जीना है तब तक संपूर्ण पवित्र रहना ही है। और पवित्र रहने में फायदा है ना, फायदा है ना, कायदे में रहेंगे तो फायदा में रहेंगे। तो बाबा कहते हैं ऐसा वायदा है, पक्का वायदा है तो हाथ हिलाओ। टीवी में आपके फोटो निकल रहे हैं, बाबा के टीवी में फोटो आ गया। जो ढीला होगा ना उसको यह चित्र भेजेंगे, इसलिए ढीला नहीं होना, पक्का रहना। हाँ पक्के हैं पांडव तो पक्के होते ही हैं, पक्के पांडव बहुत अच्छा। बाबा पांडवों की मान कर रहा है।
जा सकते हैं। अच्छा ठीक।
पवित्रता की वृत्ति है शुभ भावना और शुभ कामना। पवित्रता मेन विचारों से है ना। विचार में अगर किसी के प्रति अशुभ आया, अपवित्रता। और हर स्थिति में मेरा शुभ भावना शुभ कामना है ही, तो मेरी पवित्रता। अब हम सोचते हैं कि केवल ब्रह्मचर्य पवित्रता है या शुद्ध खान पान कर लिए यही पवित्रता है, नहीं, मन किस तरह का है ये अपने मन की चेकिंग अंदर तक तह तक जाकर करने की है। तो कोई कैसा भी हो, लेकिन पवित्र विचार अर्थात शुभ भावना शुभ कामना और पवित्र दृष्टि अर्थात सदा हर एक को आत्मिक रूप में देखना व फरिश्ते रूप में देखना। दृष्टि कैसी हो, किसी के सुंदरता पर न जाए, किसी के गुणों, किसी भी तरह, बाबा तो गुणों तरफ आकर्षित भी नहीं होने बोल रहा है। गुणों को चुरा लेना किसी का गुण अच्छा है तो, और गुण उसका आकर्षित भी नहीं होना, बोलना है कि भगवान आपने ये गुण उसको दिया है हमको भी दे, लेकिन देने वाला परमात्मा है तो उससे प्यार करना है। तो बाबा कहते हैं तो वृत्ति, दृष्टि और तीसरा है कृति अर्थात कर्म में। तो कर्म में भी सदा हर आत्मा को सुख देना और सुख लेना, सुख देना भी और सुख लेना भी। हम क्या करते हैं, सुख देने का अभी अभी बाबा के बच्चे सुख अच्छे से दे लेते हैं, लेकिन दुख को किसी न किसी बात में ले लेते हैं, नहीं लेना है। यह है पवित्रता की निशानी। तो वृत्ति, दृष्टि और कृति तीनों में यह धारणा हो, कोई क्या भी करता है, दुख भी देता है, इंसल्ट भी करता है, लेकिन हमारा कर्तव्य क्या है?
कोई इंसल्ट भी करता है तो क्या हम क्या करें? उसको दुख दे दें क्या? नहीं। क्या दुख देने वाले को फॉलो करना है या बाप दादा को फॉलो करना है? फॉलो फादर लिखा हुआ है, कभी नहीं लिखा कि फॉलो ऐसे लोगों को या कलयुगी आत्माओं को, अज्ञानी आत्माओं को आपको फॉलो करना है, ऐसा तो बाबा नहीं बोला। फॉलो फादर है ना, तो ब्रह्मा बाप ने दुख दिया व सुख दिया। ब्रह्मा बाबा का तो जितना बदनामी उतना किसी का बदनामी हुआ ही नहीं आज तक। साठ साल के उम्र में शिव बाबा उनके तन में प्रवेश किया और सबसे पहले उन्होंने ब्रह्मचर्य का धारण किया और उन्हें कहा गया कि छोटी-छोटी लड़कियों का, स्त्रियों का वो यौन शोषण करते हैं। इससे बुरा और क्या हो सकता था, इससे बड़ा इंसल्ट क्या हो सकता था। और वो भी कहना नहीं, सबसे उस समय का सबसे जो अखबार था जो घर घर पहुंचता था, उस अखबार में निकाला गया था, वो भी हेडिंग में निकाला गया था। बाबा उसमें भी क्या बोला कि इसमें भी कल्याण है। क्यों? क्योंकि इतने बड़े महंगे अखबार में तो हम लोग डाल नहीं सकते थे हेडिंग में, कम से कम ब्रह्मा कुमारी वहां पहुंच तो गई ना। अब जो लोग सुने हैं, जो लोग पढ़े हैं, वो लोग क्या करेंगे, आएंगे और समझने का कोशिश करेंगे कि सच में ऐसा है कि नहीं। ज्ञान तो पहुंच गया कि ब्रह्मा कुमारी भी कोई चीज है। तो बाबा इस तरह से हर बात में पॉजिटिव लेता था। तो ब्रह्मा बाप ने दुख दिया व सुख दिया, सुख दिया ना, तो आप मास्टर ब्रह्मा अर्थात ब्राह्मण आत्माओं को क्या करना है? कोई दुख देवे तो आप क्या करेंगे? दुख देंगे क्या? नहीं देंगे? <laughs> इतना सवाल पूछ रहा है। बहुत दुख देवे तो क्या करेंगे? <laughs> बहुत गाली देवे, बहुत इंसल्ट करे तो थोड़ा तो फील करेंगे या नहीं करेंगे? करेंगे ना। कुमारियां फील करेंगी थोड़ा, तो फॉलो फादर। बाबा नहीं किया था फील, इसीलिए हमें किसको फॉलो करना है? ब्रह्मा बाबा को। यह सोचो कि मेरा कर्तव्य क्या है। इनको नहीं लगाए थे
इनको
मीरा माता। तो कि यह, यह सोचो मेरा कर्तव्य क्या है। उसका कर्तव्य देखकर अपना कर्तव्य नहीं भूल जाओ। उसका कर्तव्य है रावण का, वो गाली दिया, लेकिन मेरा कर्तव्य क्या था? हम अपना कर्तव्य क्यों भूल जाते हैं? कभी भी हमें एक ही चीज सोचना है कि रावण सीता को चुरा लेता है कहानी में, लेकिन कभी भी राम तो नहीं मंदोदरी को चुराने गए। हम लोग ऐसा क्यों कर लेते हैं? रावण जैसे ही सीता चोरी करता हम तुरंत मंदोदरी के पास पहुंच जाते हैं, उसको चुरा लेते हैं, यानी हम राव-, रावण बन जाते हैं। वह गाली दे रहा है, आप सहनशील देवी सहनशील देव बन जाओ। आपकी सहनशीलता से गाली देने वाले भी आपको गले लगाएंगे। बाबा का ये महावाक्य है।
इस सहन करके रह जाएँगे तो एक दिन वही लोग गले लगाएँगे। ऐसा हुआ ना, बाबा के साथ ऐसा हुआ, जो पेपर में छापा गया उसके बाद वो भाई को बुलाया गया और उनका बहुत सम्मान किया गया। अब वो भाई सोच रहा है कि ये क्या हो रहा है, हम तो इतना इन लोगों का बारे में गलत लिखे और इतना बाबा सम्मान कर रहा है, बाबा बहुत अच्छे से खिलाया पिलाया, टोली दिया, घर ले जाने के लिए टोली दिया। अब उसको समझ में नहीं आ रहा है। तो बाबा से पूछा कि हम तो इतना आप, आप लोगों का अपमान किए और आप मतलब इतना बुलाकर मेरा सम्मान किए। तो बाबा बोले इतने बड़े पेपर में हम लोग हेडिंग नहीं दे सकते थे, अब आप यहाँ आए इस बहाने आपको बुलाया गया, आप खा पी कर जा रहे हैं, यहाँ का सारा स्थिति देख कर जा रहे हैं, आप तो ऊपर ऊपर सुन के लिखे थे, अब यहाँ आप देख कर तो जान रहे हैं ना असलियत क्या है। तो वही भाई पूरा सहयोगी बन गया और अंत समय तक वो ब्रह्मा कुमारी के बारे में पॉजिटिव लिखता रहा। तो हुआ ना। लेकिन हम क्या करते हैं, एक छोटा सा स्लोगन पढ़े थे, बहुत अच्छा था, कि विघ्न के बारे में जब हम बार-बार सोचते रहते हैं, बार-बार सोचते रहते हैं, तो वो विघ्न हमारे जीवन से फिर नहीं जाता और बड़ा रूप ले लेता है। और अगर उसको हम ठेंगा दिखा देते हैं कि कुछ नहीं, तुम हो ही कुछ नहीं, तो फिर क्या करती, माया आपको गले का हार बना लेती है, माया आकर गला में हार डालती है और हार स्वीकार कर लेती है। लेकिन विघ्न को बढ़ाने वाले कौन? हम ही। तो सहनशीलता में इतनी शक्ति है, लेकिन थोड़ा समय सहन करना पड़ता है। तो सहनशीलता के देव या देवियाँ हो ना, हो? पूछ रहे बाबा क्वेश्चन। सदा यही स्मृति रखो कि मैं सहनशीलता का देवता हूँ, मैं सहनशीलता की देवी हूँ। तो देवता अर्थात देने वाला दाता, कोई गाली देता है, रिस्पेक्ट नहीं करता है, तो उसके अंदर कीचड़ा है ना। रिस्पेक्ट करना मानव का स्वभाव होना चाहिए। आत्मा को क्या दिया गया है? शांति, शक्ति, पवित्रता, ज्ञान, प्रेम, आनंद और सुख। यहाँ कोई भी गलत चीज है, लेकिन वो आत्मा आपको रिस्पेक्ट नहीं दे रही है, सम्मान दे नहीं दे रही है, आपको गाली दे रही है, टोनबाजी कर रही है, तो क्या है वो? कीचड़ा है उसके अंदर। तो बाबा कहता है क्या कीचड़ा अच्छी चीज है? तो आप लेते क्यों हो? कीचड़ा अभी एक पॉलीथीन में डाल कर देंगे, बोलेंगे लीजिए तो अपना घर में रखिए, आप रखिएगा? नहीं रखिएगा। कीचड़ा लिया जाता है क्या?
नहीं सहन होने का कारण।
तो कोई आपको कीचड़ा देवे तो आप लेंगे?
नहीं।
वो सब कीचड़ा दे रहे हैं, एक स्थूल कीचड़ा और एक गाली के रूप में कीचड़ा।
लेते हैं कभी कभी।
तो आप ले लेते हैं, इसीलिए आप क्रोध में हैं और आप उस कीचड़े को ले करके आप फिर दिखाते हैं कि देखो मेरे अंदर और तुमसे ज्यादा भरा हुआ है। ये हमें नहीं करना है। नहीं लेंगे ना तो रिस्पेक्ट नहीं करता, इंसल्ट करता है, गाली देता है, आपको डिस्टर्ब करता है, तो ये क्या है? बाबा सब कुछ ले लिया है, कोई चीज छोड़ा नहीं है, ताकि आप कल को कोई बहाना न दे कि नहीं हमको तो रिस्पेक्ट नहीं कर रहा था। बाबा तो सब महावाक्य में कह दिया। अच्छी चीजें हैं, फिर आप लेते क्यों हो जब जानते हो कि अच्छी चीज नहीं है? थोड़ा थोड़ा तो ले लेते हो, पीछे सोचते हो कि लेना नहीं था। आजकल क्या होता है कि हम लोग अब जब ज्ञान में चल रहे हैं तो थोड़ा सा लगता है, थोड़ा सा डिस्टर्ब होते हैं, पाँच मिनट सात मिनट, उसके बाद फिर हम अपने आप को रियलाइज करते हैं कि ये तो माया का खेल है।
तो अब धीरे धीरे वो भी नहीं होना है। ये बातें हमें असर करनी नहीं। तो अभी लेना नहीं, लेना अर्थात मन में धारण करना, फील करना। सोचिए कितना धैर्य राम में रहा होगा। सीता चोरी हो गई है, लेकिन कितने धैर्यता से एक सेना तैयार करता है। ऐसा सेना तैयार करता है जिसको इम्पॉसिबल है कि बंदरों की सेना तैयार करता है। उसके बाद समंदर पार करके जा करके लड़ाई लड़ता है। उस समय तक अगर मेरा, ऐसे हमारे लौकिक जीवन में कोई किडनैप हो जाए तो पति इतनी धैर्यता के साथ रहने सकेगा? लेकिन कितनी धैर्यता थी? और फिर लड़ करके और फिर सीता को लेकर आता है। तो अपने अनादिकाल, आदिकाल, मध्यकाल, संगम काल, सारे कल्प के प्योरिटी के रॉयल्टी पर्सनालिटी याद करो। अनादिकाल में भी परम धाम में बाबा के सबसे करीब थे हम। आदि काल में तो देवी देवता थे जो आज भी उनका पूजन और गायन हो रहा है। मध्य काल में पूज्य स्वरूप की पूजा आज तक हो रही है। संगम काल में सबसे श्रेष्ठ जन्म जहाँ हम सृष्टि के आदि मध्य सब कुछ जानते हैं और यही हम शूद्र से ब्राह्मण बन रहे हैं। और ऐसा ब्राह्मण जो किसी के न दुख देता है न दुख लेता है। तो सारे कल्प की पवित्रता की रॉयल्टी पर्सनैलिटी को याद करो। जब जब अपवित्रता मन में आता है, कोई गलत संकल्प आता है तो बाबा कहता है याद करो। कोई क्या भी करे, आपकी पर्सनैलिटी को कोई छीन नहीं सकता। छीन सकता है? हमारा जेवर छीना जा सकता है। अगर हमारे धन से पर्सनैलिटी हमारी है तो हम हमें धोखा देकर हमारे सारे धन को लूटा जा सकता है, लेकिन मन की पवित्रता कैसे लूट लेंगे? तो यह रूहानी नशा है ना, और डबल फॉरेनर्स को तो डबल नशा है ना, डबल विदेशियों को डबल नशा है ना, सब बात का डबल नशा उनके पास है, क्योंकि उनका क्या है, वो दूसरे धर्म के हैं, उसके बाद विदेश के हैं, भारत के नहीं, तो इसीलिए उनको डबल विदेशी कहा जाता है। अब वो जो जो चीज धारण करने, उनके लिए तो सब चीज डबल हो गया ना, क्योंकि वो यहाँ के हैं भी नहीं, इस धर्म के हैं भी नहीं, लेकिन हर एक चीज धारण कर रहे हैं। और उनके अंदर जितना नशा है उतना तो भारतवासियों को नहीं। उनको जब बाबा मिलन में आने का रहता है तो नौकरी छोड़ देते हैं। नौकरी में उनको बोला जाता है कि नहीं, आप इतना दिन आपको छुट्टी नहीं मिल सकता है, तो वो तो ठीक है, नौकरी छोड़ देते हैं और आकर बाबा मिलन मना कर जाते हैं और पता चलता है कि उससे अच्छा नौकरी मिला। क्यों? क्योंकि निश्चय था कि हमको बाबा मिलन मनाना है, अब बाबा जानेगा भूखा रखेगा कि कैसे रखेगा। तो इतना उनके अंदर थी पवित्रता है। तो बाबा कहते हैं वो नशा उनके अंदर है। और डबल फॉरेनर्स को तो डबल नशा है, सब बात का डबल नशा, पवित्रता का भी डबल नशा, सहनशील देवी देवता बनने का भी डबल नशा है ना। डबल सिर्फ अमर रहना है। बाबा कहता है अमर रहना। अमर रहने का मतलब जान रहे हैं? ज्ञान छोड़ना नहीं है, ज्ञान में छो बीच में छोड़कर मर जाते हैं तो उसको बाबा अमरता का नहीं कहता। इसलिए अमर रहना यानी सदा ज्ञान में हर स्थिति में चलते रहना, अमर भव का वरदान कभी नहीं भूलना। अच्छा, जो गृहस्थी वाले हैं अर्थात युगल है, सबको लिया, कुमार कुमारी हो गया। अब युगल के बारे में, वैसे सिंगल रहते हैं, कहने में युगल आता है, वह उठो, यानी पति पत्नी हैं लेकिन सब पवित्रता धारण करके रह रहे हैं तो सिंगल ही कहेंगे ना, सब सिंगल सिंगल ही रह रहे हैं ना। खड़े हो जाओ। युगल तो बहुत है, कुमार कुमारियां तो थोड़े हैं, कुमारे से कुमारों से तो युगल बहुत है। तो युगल मूर्त बाप दादा ने आप सबको गृहस्थ में रहने के लिए डायरेक्शन क्यों दिया है? हम सब कभी ना सोचे कि हम क्यों युगल, हम क्यों नहीं पवित्र रहे, हमने क्यों न-, मतलब ब्रह्मचर्य धारण शुरू से ही मतलब समर्पित क्यों नहीं हुए। आज बाबा उसको भी क्लियर किया। आपको युगल रहने की छि-, छुट्टी क्यों दी है? हमसे भी उनको काम लेना है। गृहस्थी में रहने की छुट्टी क्यों दी है जानते हो? क्योंकि युगल रूप में रहते इन महामंडलेश्वरों को पांव में झुकाना है। वो महामंडलेश्वर जो कहते हैं कि एक वो घर छोड़कर चले गए हैं ना, सन्यासी घर छोड़कर चले जाते हैं कि घर में रहकर पवित्रता धारण नहीं की जा सकती, लेकिन भगवान की शक्ति इतनी है कि घर में रहकर, एक कमरे में रहकर, एक बिस्तर में रहकर भी पति पत्नी पवित्रता धारण कर रहे हैं, ये और कहीं नहीं हो सकता। तो पाँव में झुकेंगे ना, है इतनी हिम्मत, इतना बड़ा काम दिया है हम सबको। वह लोग कहते हैं कि साथ रहते पवित्र रहना मुश्किल है, और आप क्या कहते हो, मुश्किल है या सहज है?
सहज
बहुत सहज है, पक्का है, या कभी इजी कभी लेजी?
नहीं।
इसलिए बाप दादा ने ड्रामा अनुसार आप सबको दुनिया के आगे, विश्व के आगे एग्जाम्पल बनाया है, उदाहरण बनाया है। फिर हम कैसे कहें कि नहीं हमारा, हम, हमारा उतना भाग्य नहीं है? बहुत भाग्य है। भगवान को सब तरह के बच्चे चाहिए ना। भगव-, बाबा क्या शादीशुदा नहीं था? बाबा के क्या बच्चे नहीं थे? परिवार नहीं था? तो चैलेंज करने के लिए बाबा ने हमें चुना है, तो हम चैलेंज स्वीकार करते हैं, स्वीकार करते हैं ना। तो गृहस्थी में रहते भी निवृत्ति, अपवित्रता से निवृत्त रह सकते हो, मतलब अप-, गृहस्थ में रहते भी अपवित्रता आए नहीं, ऐसी स्थिति है तो चैलेंज करने वाले हो ना, सभी चैलेंज करने वाले हो, थोड़ा थोड़ा डरते तो नहीं हो? चैलेंज तो करें लेकिन पता नहीं क्या हो, ऐसा तो नहीं लगता? लगता है? आप तो क्लियर चैलेंज कर सकते हैं ना। तो चैलेंज करो विश्व को, क्योंकि नई बात यही है कि साथ रहते भी स्वप्न मात्र भी अपवित्रता का संकल्प नहीं आए। कभी भी साथ है वो आत्मा, लेकिन फिर भी क्या देखना है कि ये भी एक आत्मा है। यही संगम युग के ब्राह्मण जीवन की विशेषता है।
तो ऐसे विश्व के शोकेस में आप उदाहरण हो, सैंपल हो कहो या फिर एग्ज़ाम्पल कहो। आपको देख करके सब में ताकत आएगी, हम भी बन सकते हैं। हमें देखकर ही लोगों को ताकत आ रही है ना, और हम एक दूसरे को देखकर ही ना, जैसे ही इस ज्ञान में आए थे तो जैसे ही suchita दीदी को देखे तो हमको लगा कि अगर ये रह सकती है, ये बिना प्याज लहसुन के, तो हम क्यों नहीं रह सकते हैं, है ना। उसको छोड़ दिए। उसके बाद ये सब, ये सब पता नहीं था, बिस्किट बहुत प्यारा था मेरे लिए, मतलब चाय बिस्किट के बिना कैसे रह, रहेंगे ये हम सोचे ही नहीं थे कभी कि बिस्किट हर स्थिति में मेरे पास होता था। तो एक दिन पूछे, बोलती थी कि हर चीज़ का धारणा करना चाहिए, बाहर का कोई चीज़ नहीं खाना चाहिए। तो अचानक ऐसे ही पूछे क्या आप बिस्किट मिक्सचर ये सब नहीं खाते हैं? बोली नहीं, कुछ भी बाहर का नहीं खाते। तो बहुत सोचे, बहुत सोचे, उसका बोले नहीं ये नहीं खाती है तो हम क्यों खाएं, छोड़ दिए। और छोड़ दिए तो आज कोई अंदर से डिमांड तो नहीं कि नहीं खाएँगे, ऐसा कुछ भी नहीं है। तो ठीक है ना, तो एक दूसरे को देखकर ताकत आती है, ठीक है। पक्के हो ना, कच्चे पक्के तो नहीं हो, <laughs> मतलब कभी कच्चा कभी पक्का तो नहीं हो। बाप दादा भी आपको देख करके खुश हैं, मुबारक हो, देखो कितने हैं, बहुत अच्छे, मतलब इतने सारे युगल हैं और सब एक साथ कह रहे हैं। बाकी रही टीचर्स, टीचर्स के बिना तो गति नहीं, क्योंकि किताब है आपके पास और पढ़ाने वाला टीचर, कल ही बोले थे ना बाबा कि किताब है लेकिन टीचर पढ़ाने वाला नहीं, तो क्या केवल किताब से आप तैयारी कर लेंगे? नहीं करने सकेंगे। टीचर्स उठो। अच्छा, पांडव भी अच्छे अच्छे हैं, वाह। टीचर्स की विशेषता है कि हर टीचर के फीचर से फ्यूचर दिखाई दे, मतलब टीचर का पर्सनैलिटी से, उसका चेहरे से, चलन से, उसके कर्म से दिखाई दे उसका भविष्य, या हर एक टीचर्स के फीचर से फरिश्ता स्वरूप दिखाई दे। ऐसी टीचर्स हो ना, आप टीचर्स भी अपना चेकिंग करें कि ऐसे हैं कि नहीं है। आप फरिश्तों को देखकर और भी फरिश्ते बन जाएं। देखो कितने टीचर्स हैं, फॉरेन ग्रुप में टीचर्स बहुत हैं, अभी तो थोड़े आए हैं, जो नहीं आए उनको भी बाप दादा याद कर रहे हैं। अच्छा है, अभी टीचर्स मिल करके यह प्लान बनाओ कि अपने चलन और चेहरे से बाप को प्रत्यक्ष कैसे करें, क्योंकि करना हमें ही है। और ये ना समझे कि टीचर जो बैठकर मुरली पढ़ रही है वही टीचर है। बाबा क्या बोला, जैसे ही आपने ज्ञान सुना आप टीचर बन गए, क्योंकि आपको फिर उस ज्ञान को धारण करके दूसरों को सुनाना है। उसके लिए जरूरी नहीं है कि किसी चेयर में हम बैठ के दे रहे हैं तो ही हम ज्ञान दे रहे हैं, हमको हर वक्त सेवा में है और हम जैसे ही ज्ञान धारण करते हैं हम टीचर स्वतः बन जाते हैं। तो दुनिया वाले कहते हैं परमात्मा सर्वव्यापी है और आप कहते हो कि नहीं, कहते हैं ना नहीं है, लेकिन हमें क्या करना है? हम कहते हैं परमात्मा सर्वव्यापी नहीं है, कण कण में नहीं है, लेकिन बाप दादा कहते हैं कि अभी समय प्रमाण हर टीचर में बाप प्रत्यक्ष दिखाई दे, हर टीचर के अंदर बाप दिखाई दे। तो बाप कैसे दिखाई देगा?
हम अपने कर्म से, हम अपने संकल्पों से, हम अपने सेवा से दिखाएँगे। तो सर्व दिख, सर्वव्यापी दिखाई देगा ना, क्योंकि सबके अंदर बाप दिखाई देगा। तो जिसको देखे उसमें बाप ही दिखाई दे, आत्मा परमात्मा के आगे छिप जाए और परमात्मा ही दिखाई दे, ऐसी स्थिति होनी चाहिए। परसों का ही था ना शाम का मुरली में कि बाप बनकर आपको सेवा करनी है। मतलब कितना बड़ा बड़ा टाइटल बाबा दे रहा है, और हम क्या है कि एकदम छोटा बन जाते हैं। कोई छोटा सा प्रॉब्लम में हम छोटा बन जाते हैं और हम अपेक्षा करने लगते हैं, जिससे भी हम इतना सा माइनर सा भी अपेक्षा रख रहे हैं वो हमसे बड़ा हो गया ना, वो हमसे बड़ा हो गया। यह हो सकता है। अच्छा, इसकी डेट क्या? डेट तो फिक्स होनी चाहिए ना। बाबा डेट पूछ रहा है कि कब होगा ऐसे ऐसा स्थिति कि हर चेहरे से बाप दिखाई देगा। तो डेट कौन सी है इसकी? कितना समय चाहिए? कितना समय चाहिए? आपसे चालू करें? चालू करेंगे? अच्छी हिम्मत है। सब बोले हाँ बाबा चालू करेंगे। तो बाबा बोला अच्छी हिम्मत है। कितना समय चाहिए? क्वेश्चन बाबा पूछ रहा है। 2002 उस समय चल रहा था, अभी तो 22 साल हो गया इस मुरली को चले हुए।
अभी तो किसी को देखते हैं तो चेहरा ही तो दिखाई देता है।
अब यहाँ देखना है
वो भी तो देखने की कोशिश करते हैं, लेकिन सामने आने के बाद में ना उसका
तो अभी 2000 कब तक? तो टीचर्स को यही अटेंशन रखना है कि अब बस अभी बाप के अंदर मैं समाई हुई दिखाई दूं। ये मुरली चले बाईस साल हो गया है और आज हम बैठ कर डिसाइड ये नहीं कर पा रहे, कहते हैं कि अभी भी हमें चेहरा दिखाई दे रहा है। हम सबको, ये केवल आपको ही नहीं, आप अच्छे से बात को रख दिए सत्यता को, लेकिन अंदर कहीं ना कहीं सब बच्चों में है। तो बाबा कहता है कि नहीं, मेरे द्वारा बाप दिखाई दे। लक्ष्य क्या है हमारा? यही है ना। प्लान बनाएँगे ना, डबल विदेशी मीटिंग करने में तो होशियार है। अभी अब मीटिंग करना, इस मीटिंग के बिना जाना नहीं कि मैं कैसे हम एक एक से बाप दिखाई दे, इसका प्लान बनाओ कि हर एक के चेहरे से बाप दिखाई दे, उसके चलन से बाप दिखाई दे। तो अभी ब्रह्मा कुमारियां दिखाई देती हैं, अभी ब्रह्मा कुमारियां दिखाई देती हैं। ब्रह्मा कुमारियां बहुत अच्छी हैं, लेकिन इनका बाबा कितना अच्छा है वह देखें, ये अभी नहीं हुआ है। तभी तो विश्व परिवर्तन होगा ना। तो डबल विदेशी इस प्लान को प्रैक्टिकल शुरू करेंगे ना, करेंगे? अच्छा, पक्का है?
पक्का है।
तो आपकी दादी है ना, उसकी आशा पूर्ण हो जाएगी। <laughs> दादियों के बारे में बाबा बोल रहा है, ठीक है ना? अच्छा देखो, डबल विदेशी कितने सेवाधारी हो, आपके कारण सबको प्यार मिल रहा है।
कल देख रहे थे, तीन मिनट का क्लिप था, लेकिन बहुत अच्छा हमको लगा। गुलजार मतलब बाबा आया हुआ था, अव्यक्त बाप दादा तो गुलजार दादी के बारे में पहली बार बाबा कुछ बोल रहा था। तो बाबा बोला, ये जो जिसका तन का आधार हम ले रहे हैं मतलब गुलजार दादी के तन का, उसका भी सेवा का कितना मतलब भावना है कि दादियाँ जब भी बोलती हैं कि जाओ संदेश लेने के लिए। तो जैसे गुलजार दादी कहती थी कि अभी नहीं, अभी तुरंत हाँ अभी तुरंत जाना है। <laughs> तो प्रकाशमणि दादी लोग बोलती थी ना तो प्रकाशमणि दादी मुँह से छुपा के हंस रही है। <laughs> इतना अच्छा उनको सीन लगा ना, क्योंकि बाबा बात कर रहा है तो बोला है कि ये बच्ची कभी कहती भी है कि अभी नहीं, थोड़ा देर में तो नहीं, अभी जाके तुरंत संदेश लाओ। तो जब जिस समय उनको कहा जाता था, दादी का कैसा पावरफुल स्थिति था कि उसी समय एकाग्र होके गाड़ी में चल रही है और उसी समय फोन आया कि एक कुछ लेना है डिसीजन और वो समझ में नहीं आ रहा है। दादी गाड़ी में है, गाड़ी रोकवाती है, योग में बैठती है, बाबा से संदेश लेकर तुरंत दे देती। मतलब इतना सेवा करने का ये नहीं है कि हम सफर कर रहे हैं, अभी मेरा मन एकाग्र नहीं है, ध्यान इधर उधर भटका, कुछ भी नहीं। तो उसके लिए कल तारीफ हो रहा था। तो बाबा कहते हैं देखो डबल विदेशी कितने सेवाधारी हैं हो, आपके कारण सबको याद प्यार मिल रहा है ना। बाप दादा को भी डबल विदेशियों से ज्यादा तो नहीं कहेंगे, लेकिन स्पेशल प्यार है। बाबा तो सबको प्यार करता है। क्यों प्यार है? क्योंकि डबल विदेशी आत्माएं जो सेवा के निमित्त बन गए हैं, वो विश्व के कोने-कोने में बाप का संदेश पहुंचाने के निमित्त बने हुए हैं। नहीं तो विदेश की आत्माएं चारों ओर की प्यासी रह जाती ना। तो इसलिए बाबा कहता है अभी बाप को उलाहना तो नहीं मिलेगा कि भारत में आए और विदेश में क्यों नहीं संदेश दिया। तो विदेशी लोग अगर इसमें जुड़ रहे हैं और जल्दी जल्दी ज्ञान सब तक पहुंचा रहे हैं, तो बाबा इसलिए बोला है कि उनके लिए स्पेशल प्यार है। तो बाप का उलाहना पूरा करने में निमित्त बने हो, कोई उलाहना नहीं देगा कि हमें ज्ञान नहीं मिला। आप सबको संदेश पहुंच जाएगा, आप ज्ञान में चले कि नहीं चले, बाद में आप दोष तो नहीं देंगे। क्या कहेंगे कि संदेश तो मिला था लेकिन हम पहचान नहीं पाए। और जनक को तो बहुत उमंग है, जानकी दादी को बोल रहे हैं, कोई देश रह नहीं जावे, इतना उसको उमंग है। अच्छा है, बाप का उलाहना तो पूरा करेंगे ना, लेकिन आप दादी जानकी को बोलेंगे साथियों को थकाती बहुत, बहुत सेवा कराती थी, तो मतलब सेवा कराती थी तो बाबा का कार्य फैलाने के लिए तो थकाती है ना, पूछ रहे हैं। जयंती थकाती नहीं है, जयंती दीदी से पूछ रहे हैं। लेकिन इस थकावट में भी मौज समाई हुई होती है, क्योंकि कार्य तो बाबा का कर रहे हैं। जानकी दादी कभी चैन से बैठती नहीं थी कब बाबा का कार्य पूरा हो। पहले लगता है कि यह बार बार क्या है, लेकिन जब भाषण करके दुआएं ले आते हैं ना तो चेहरा बदल जाता है। पहले लगता है कि बहुत सेवा है, लेकिन मतलब थकावट सा महसूस होता है। भाषण करके आए, बहुत लोग ज्ञान सुने, सबको अच्छा लगा, तो उसका दुआ काम करता है। जानकी दादी क्या बोलती थी, पचास परसेंट तो हम केवल दुआ से ही मेरा शरीर चल रहा है।
उतना बीमार रहने के बावजूद। अच्छा है, दोनों दादियों में उमंग उत्साह बढ़ाने की विशेषता है। यह शांत करके बैठ नहीं सकते। सेवा अभी रही हुई तो है ना। अगर नक्शा लेके देख, देखो, चाहे भारत में चाहे विदेश में, अगर नक्शे में एक एक स्थान पर राइट लगाते जाओ तो दिखाई देंगे कि अभी भी रहे हुए हैं, मतलब सारे देशों में अभी भी नहीं हुआ है। तो बाबा इसलिए कह रहे हैं कि ठीक है, थकाती है, लेकिन लक्ष्य क्या है कि सारे देश, सभी देशों तक पहुंच जाए। इसलिए बाप दादा खुश भी होते हैं और कहते भी हैं कि ज़्यादा नहीं थकाओ, करो लेकिन ज़्यादा नहीं थकाओ। आप सब सेवा में खुश हो ना? अभी यह कुमारियां भी तो टीचर बनेंगी ना। जो टीचर है वह तो है ही, लेकिन जो टीचर नहीं है वो टीचर बन के कोई ना कोई सेंटर संभालेंगी ना, कभी ना कभी संभालेंगे ना। तो वो स्थिति हमें बनानी है। हैंड्स बनेंगी ना, तो डबल विदेशी बच्चों को दोनों काम करने का अभ्यास तो है ही, जॉब भी करते हैं, सेंटर भी संभालते हैं, इसलिए बाप दादा डबल मुबारक भी देते हैं। अच्छा, चारों ओर के अति स्नेही, अति समीप, सदा आदिकाल से अब तक रॉयल्टी के अधिकारी, सदा अपने चेहरे और चलन से प्योरिटी की झलक दिखाने वाले। देखिएगा कि क्या क्या टाइटल मिल रहा है। सदा स्वयं को सेवा और याद में तीव्र पुरुषार्थ द्वारा नंबर बन, नंबर वन बनने वाले, सदा बाप के समान सर्वशक्ति सर्वगुण संपन्न स्वरूप में रहने वाले, ऐसे सर्व तरफ के हर एक बच्चे को बाप दादा का याद प्यार, गुड मॉर्निंग और नमस्ते नमस्ते। हम रूहानी बच्चों के रूहानी माता पिता बाप दादा को याद प्यार, गुड मॉर्निंग और नमस्ते नमस्ते। शुक्रिया बाबा, शुक्रिया। विदेश की मुख्य टीचर्स बहनों से बाबा बात कर रहे हैं। सभी ने सेवा के प्लान अच्छे अच्छे बनाए हैं ना, क्योंकि सेवा समाप्त हो तब आप कराए जाए, तो सेवा का साधन भी आवश्यक है, लेकिन मनसा भी हो, वाचा भी हो, साथ साथ हो, सेवा और स्व उन्नति दोनों ही साथ हो। ऐसी सेवा सफलता को समीप लाती है। मतलब किसी को ज्ञान दे रहे हैं, ज्ञान उसको टच कब होगा? जब हमारी मानसिक स्थिति अच्छी पावरफुल रहेगी, योगयुक्त अवस्था रहेगी। तो बाबा क्या कहता है, तुम्हारे द्वारा ही भीष्म पितामहों को तीर लगेगा। मतलब वैसे वैसे लोग जो बिल्कुल नहीं आने वाले थे वो लोग भी आएंगे। तो कब आएंगे? जब हमारी स्थिति यहाँ से पावरफुल रहेगी। केवल वाणी से कार्य नहीं होगा। वाणी से कार्य का भी जया किशोरी का सुन रहे हैं ना। अब कल तो एक वीडियो देखे, एक भाई बोल रहे हैं कि इनको क्या हक है कथा करने का, जो स्पष्ट कहती है कि हम सब कुछ करेंगे, हम तो पहले ही बोले कि हम शादी विवाह भी करेंगे और हम एक नॉर्मल जीवन जिएंगे, तो फिर आप कहानी और कथा किस चीज़ की सुना रहे हैं? आप क्या ज्ञान देते होंगे? आप राम की कथा सुनाएंगे तो राम हर घर में रामायण है, पढ़ रहे हैं लोग, महाभारत पढ़ लेंगे लोग, गीता खुद ही पढ़ लेंगे। आप उस ज्ञान का निचोड़ क्या है ये तो आप बता ही नहीं रहे।
खुद कर नहीं रहे हैं तो दूसरे को कहाँ से कराएँगे? इसलिए बाबा यहाँ पर कहता है कि मनसा भी हमारी शक्तिशाली, वाचा में तो बहुत लोग ऐसे भी भक्ति मार्ग में भी बोल रहे हैं। तो सेवा के निमित्त हो हो ही और सभी अपने अपने स्थान पर सेवा तो अच्छी कर ही रहे हो, बाकी अभी जो काम दिया है उसका प्लान बनाओ, उसके लिए क्या क्या स्वयं में वह सेवा में वृद्धि चाहिए, एडिशन चाहिए, वह प्लान बनाओ। बाकी बाप दादा सेवाधारियों को देखकर खुश तो होते ही हैं, सभी अच्छे सेवा केंद्र उन्नति को पा रहे हैं ना, उन्नति है ना, अच्छा है, अच्छा हो रहा है ना, तो हो रहा है और होता रहेगा। वरदान दे दिया बाबा। अभी सिर्फ जो अलग-अलग बिखरे हुए हैं उनके संगठन करके उन्हों को पक्का करो। बिखरे हुए हैं उसको पक्का करने के लिए आज बाबा बोल दिया। एक ही जगह में छह सात सेंटर चल रहे हैं, सब अगर एक जगह संगठित होकर चलेंगे तो कितना पावरफुल स्थिति होगा, उस जगह का कितना मान हो जाएगा। यहाँ ये जगह jaridih bazar है ना, सच में बहुत भाग्यशाली जगह है।
हम्म।
जब बोला गया था ना तब हमको लगा कि ऐसा क्या है, लेकिन गौर से सोचिए कि लोग मानना नहीं चाहते हैं दूसरे जगहों में, ज्ञान को सुनना नहीं चाहते हैं, और इतने छोटे से जगह में अगर पांच छह जगह चल रहा है, यानी लोग मान रहे हैं ना, ज्ञान को मान रहे हैं ना,
इस जगह जैसा पुजारी कहीं और नहीं है, कहीं भी नहीं।
कहीं नहीं है। तो इसीलिए बाबा कहता है उनके संगठन करके उन्हें पक्का करो। बिखरे हुए बिखरे हुए रहेंगे। लकड़ी को ए, अकेले, इसको हम लोग को बचपन में कहानी पढ़ाया गया था कि एक लकड़ी का डंडा लीजिए, उसको आराम से आप तोड़ देंगे, लेकिन उसको एक मुट्ठी में चार पांच लकड़ी को दीजिए और तोड़ने बोला जाए तो तोड़ पाइएगा नहीं। तो ये संगठन की एकता होनी चाहिए। प्रैक्टिकल सबूत सबके आगे दिखाओ, चाहे कोई भी सेवा कर रहे हो, भिन्न भिन्न प्लान बनाते हो, कर भी रहे हो, अच्छा चल भी रहे हैं, अभी उन सभी का ग्रुप एक सामने ला। सब अलग अलग चल रहे हैं लेकिन अच्छा चल रहे हैं, उससे कोई फायदा नहीं, क्योंकि अलग अलग चल रहे हैं ना। तो आज भगवान का महावाक्य है, मनुष्य नहीं बोल रहा है। अभी उन सभी का ग्रुप एक सामने ला, जो सेवा का सबूत सारे ब्राह्मण परिवार के सामने आ जाए। और जब हम एकता में आ जाएंगे तो हमारे जो वरिष्ठ लोग हैं तुरंत उनका नजर हम पर जाएगा। अभी क्यों नहीं जा रहा है? क्योंकि बिखरे हुए को कोई मान नहीं देता, ठीक है ना। बाकी सभी अच्छे हो, अच्छे ते अच्छे हो, किसी को बुरा तो नहीं बोला, लेकिन बिखरे हुए हो। अच्छा, ओम शांति। वरदान है आज का। तीन स्मृतियों के तिलक द्वारा श्रेष्ठ स्थिति बनाने वाले अचल अडोल भव। बाप दादा ने सभी बच्चों को तीन स्मृतियों का तिलक दिया है। कौन कौन से?
क्या चीज़?
बाप दादा ने सभी बच्चों को तीन स्मृतियों का तिलक दिया है। कौन कौन सा? कोई नहीं। एक स्व की स्मृति कि मैं आत्मा हूं, बाप की स्मृति कि मैं परमात्मा की संतान हूँ और श्रेष्ठ कर्म करने के लिए ड्रामा की स्मृति। ड्रामा की स्मृति हमें श्रेष्ठ कर्म हमेशा कराती। क्यों? क्योंकि ड्रामा में जो हो रहा है बाबा बोलता है उसमें कल्याण समाया हुआ है। तो कोई मेरा इंसल्ट भी करे, पहले आ गया मुरली में, इंसल्ट करे, कोई गाली भेदे, कोई भी स्थिति में हमें क्या रखना है कि जो भी हो रहा है उसमें कल्याण समाया हुआ है। तो जिन्हें तो हम जब हम ये ड्रामा की स्मृति हमेशा रहेगी कि ड्रामा परफेक्ट बना हुआ है, बना बनाया है, उसमें कुछ भी चेंज नहीं हो सकता और ड्रामा कल्याणकारी है, तो कोई भी कर्म मेरे से बुरा होगा? हम गुस्से में आएंगे, हम विस्मृति में जाते हैं। कहते हैं ना कि गुस्सा हो जाते हैं, सहन नहीं होता है, उसका एक ही कारण है कि हम विस्मृति में होते हैं। तो इसीलिए बाबा कहता है जिन्हें यह तीनों स्मृतियां सदा है उनकी स्थिति भी श्रेष्ठ है। जिन्हें ये तीनों की स्मृति है उन्हीं की स्थिति श्रेष्ठ है, उनके चेहरे से चलन से दिखाई देगा। तो कर्म में अगर ड्रामा का ज्ञान है तो नीचे ऊपर नहीं होंगे। नीचे ऊपर क्यों होते हैं? ड्रामा को भूल गए, अपने आत्मिक स्वरूप को भूल गए, परमात्मा को भी साइड कर दिए, तीनों को साइड करते हैं और हम अकेले पड़ जाते हैं। माया हमें क्या करती है? कोई भी आपको दुश्मन है तो आपको मारने के लिए आपका जो सेफ जोन है उससे बाहर निकालेगा, एक ऐसे साइड में ले जाएगा जहां आपको बचाने वाला कोई नहीं है और फिर आपको मार देगा, है ना, ताकि उसके उस पर नाम भी ना आए और आपका मर्डर भी हो जाए। तो यही माया करती है, हमें अपने स्वरूप से, परमात्मा के ज्ञान से, ड्रामा के सबसे निकाल कर किनारे ले जाकर हमारी हत्या कर देती है। तो जो भी भिन्न भिन्न हत्या कर देती है यानी हमें नीचे गिरा देती है। जब जब हम नीचे गिरते हैं तो क्यों गिरते हैं? क्योंकि विस्मृति, हम अपनी स्मृति में नहीं रहे। तो जो भी भिन्न भिन्न परिस्थितियां आती हैं उसमें अचल अडोल रहेंगे अगर ये तीनों बातें याद रहेंगी कि मैं आत्मा हूँ, परमात्मा की संतान हूँ और ड्रामा कल्याणकारी है। स्लोगन है, दृष्टि को अलौकिक, मन को शीतल और बुद्धि को रहमदिल बना। दृष्टि को अलौकिक बनाना है यानी लौकिकता में नहीं, सबको एक समान स्थिति में देखना है। अलौकिक का मतलब ही है सबको आत्मा देखना, सबको समान देखना। मन को शीतल, क्योंकि मन ही जो है इधर उधर जो हमें भटका रहा है, मन को शीतल सदा शांत रखना है। और बुद्धि को रहमदिल, हर एक के प्रति रहम की भावना, रहम की भावना रहेगा तो क्या करेंगे आप? हर एक तक परमात्मा का ज्ञान पहुंच जाए। हमारा लक्ष्य क्या रहेगा? हर एक तक, क्योंकि हम दुख से छूट गए, हर एक आत्मा इस दुख से छूट जाए। क्योंकि जैसे ही हम बाबा के बनते हैं, बाबा हमें अपनी गोद में पालना देता है, बाबा हमें रोने से छुड़ा देता है। होता है कि नहीं होता है?
और बाबा इतने महीन से अगर गौर से देखते रहेंगे ना अपने जीवन को, और देखेंगे कि कैसे छोटी छोटी बातों से हमें निकालता है और कैसे हमको ले चल रहा है, और एकदम सेफ उसी कहानी पढ़े थे ना कि गोद में लेकर चलता था और दो पैर का निशान बनता था, तो बोला कि कौन है जो मेरे आगे पीछे चल रहा है, तो बोला कि मैं तुम्हारे पीछे, भगवान कह रहे हैं कि मैं तुम्हारे पीछे चलता हूँ। जब उसका बुरा दिन आता है और वो जब निशान बनना बंद हो जाता है तो वो भगवान से कहता है कि भगवान सब कुछ, सबको ही छोड़ दिया, तुम भी छोड़ दिए। तब भगवान कहते हैं कि अभी तुम अपने पैर से नहीं चल पा रहे हो, अभी तो मैं तुम्हें अपनी गोद में लेकर चल रहा हूँ। तो इस समय हमारी स्थिति ऐसी है कि भगवान गोद में लेकर हमें चल रहा है। तो जब हम गोद में चल रहे हैं, भगवान की गोद में, तो बच्चा अपने बाप के गोद में कभी देखे हैं कि वो परेशान रहता है? निश्चिंत सोएगा, वो निश्चिंत खेलेगा। आंधी तूफान भी आ रहा है तो भी उसको एक ही चीज है कि मेरा बाप, हम अपने बाप के गोद में, उसको कोई डर नहीं। बच्चे को वो उठा उठा कर हवा में उछाल देता है, लेकिन बच्चा हंसता है, खिलखिलाता है। क्यों? उस पिता पर भरोसा है कि वो हमको गिरने नहीं देगा। तो यहाँ परमात्मा की गोद में हम पल रहे हैं। तो जब हमारी स्थिति इतनी पावरफुल है तो जो लोग बाबा की गोद में नहीं पल रहे हैं उनकी स्थिति देखकर हमें क्या होगा? उनके प्रति रहम आएगा ना कि अगर वो भी इस ज्ञान में आ जाए तो उनका दुख दूर हो जाएगा। तो इसीलिए हमारा लक्ष्य क्या रहता है? संख्या जोड़ना नहीं कि इतने लोग यहाँ पर आ जाए, सब दुख में है, सब लोग आ जाए तो दुख छूट जाए उनका, यही लक्ष्य हमारा होना चाहिए। ठीक है, ओम शांति।